Hello dear students, you are welcome to my channel Education Simplified by OCDC. This is Vinod Kumar Garg and in this video you are going to learn about classification of animal tissue, right? तो आपने लर्न करना है कि animal tissue की कितने ही टाइप्स होती हैं, तो कैसे हम उसको क्लासीफाई करते हैं। तो सबसे पहला है animal tissue is of four types. जो इसकी मेजर टाइप्स हैं वो चार हैं, आपने याद रखनी है। वो चार है, नंबर वन epithelial tissue, जो कि प्रोटेक्टिव टिश्यू कहते हैं इसको हम। सेकंड है मस्क्यूलर टिश्यू, ये मूवमेंट में रोल प्ले करता है। थर्ड है connective tissue, जो कि बॉडी के वेरियस पार्ट्स को आपस में इंटरकनेक्ट करता है। और फोर्थ है नर्व टिश्यू, जो कि कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का जो टास्क है वो परफॉर्म करता है, राइट। तो अब बात करेंगे कि जो epithelial tissue उसकी कितनी टाइप्स हैं, तो उसकी हैं फाइव टाइप्स। सो फर्स्ट है squamous epithelial tissue, second cuboidal epithelial tissue, third glandular epithelial tissue, fourth columnar and fifth ciliated, right. तो ये डिपेंड करता है इसकी शेप्स के ऊपर और वेरियस कंपोनेंट्स के ऊपर। जैसे ग्लैंडुलर है तो ग्लैंडुलर वो सिक्रीशन करता है तभी इसको ग्लैंडुलर बोलते हैं, वो ग्लैंड का काम करता है। कॉलमनर इसकी कॉलम शेप है, स्क्वेमस फ्लैट होते हैं, क्यूबॉइडल क्यूब शेप होते हैं, सिलिएटेड में साथ में सिलिया लगे होते हैं, ठीक है। तो इसका जो मेजर टास्क है epithelial tissue का, जो मैं अभी बता चुका हूँ आपको, वो है प्रोटेक्शन बाय कवरिंग, ठीक है। तो ये बॉडी के वेरियस पार्ट्स को कवर करते हैं, तभी इसका जो मेजर टास्क है वो है प्रोटेक्ट प्रोटेक्शन, राइट। तो बात करते हैं मस्क्यूलर टिश्यू की। तो मस्क्यूलर टिश्यू में हमारे पास तीन प्रकार के मसल्स होते हैं। सबसे पहला है स्टाइरेटेड मसल्स, इसमें डार्क एंड लाइट बैंड्स होते हैं, तभी इसको स्टाइरेटेड मसल्स बोलते हैं। और जिसमें बैंड्स नहीं होते उसको नॉन स्टाइरेटेड या स्मूथ मसल्स बोलते हैं। और तीसरा हमारे पास आता है कार्डियक मसल्स। जो कार्डियक मसल्स है स्पेशली हार्ट के अंदर पाई जाती हैं, तभी इसको कार्डियक बोलते हैं। और ये यूनिक मसल्स हैं due to presence of a unique component that is called that is called discs, ठीक है। इसके अंदर इंटरकैलरी डिस्क्स होती हैं, सॉरी इंटरकैलेटेड डिस्क्स होती हैं। तो इंटरकैलेटेड डिस्क होने के कारण इसको यूनिक कार्डियक मसल्स का नाम दिया जाता है। तो नेक्स्ट बात करते हैं नर्व टिश्यू की। तो नर्व टिश्यू की फर्दर कोई क्लासिफिकेशन नहीं है, सिर्फ न्यूरॉन होते हैं, बिलियंस ऑफ न्यूरॉन हमारी बॉडी में पाए जाते हैं, ठीक है। तो नर्व टिश्यू का जो यूनिट है दैट इज कॉल्ड न्यूरॉन, और इसका जो टास्क है that is control and coordination, ठीक है। बॉडी के सभी सिस्टम्स को ये कोऑर्डिनेट करता है।
तो अब बात करते हैं connective tissue की। तो connective tissue की फर्दर फाइव टाइप्स है हमारे अंदर। पहला है एरियोलर connective tissue, दूसरा है एडिपोज connective tissue, तीसरा है fluid connective tissue, fourth supporting connective tissue and fifth is skeletal connective tissue, ठीक है। तो ये जो फाइव टाइप्स हैं इनके भी अपने अपने स्पेसिफिक टास्क हमारी बॉडी में, एनिमल बॉडी में होते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में हम अलग से हर टिश्यू का अलग से एक वीडियो में आप लर्न करेंगे कि क्या क्या टास्क ये कैसे कैसे परफॉर्म करते हैं, कैसा इसका स्ट्रक्चर होता है। तो बात करते हैं सपोर्टिंग टिश्यू, जो connective tissue का पार्ट है सपोर्टिंग टिश्यू, इसकी भी फर्दर टू टाइप्स हैं। पहली है टेंडन। टेंडन का जो टास्क है वो है बोन को स्केलेटल मसल के साथ जोड़ना, ठीक है। दूसरा है लिगामेंट, और जो लिगामेंट का टास्क है वो होता है बोन को बोन के साथ कनेक्ट करना, राइट। बोन को बोन के साथ कनेक्ट करना काम है लिगामेंट का, बोन को मसल के साथ काम है टेंडन का। तो अब बात करते हैं फ्लूइड टिश्यू की। तो फ्लूइड टिश्यू जो है connective tissue का पार्ट है ये भी, इसके अंदर फिर फिर दो टाइप्स हैं, पहला है ब्लड, दूसरा है लिम्फ, राइट। ब्लड और लिम्फ में एक मेजर डिफरेंस है कि लिम्फ में आरबीसी नहीं होते, ठीक है। लिम्फ जो है हमारी बॉडी में क्लीनिंग का काम करता है, राइट। तो स्केलेटल टिश्यू की बात करें, skeletal tissue again two types का है, बोन एंड कार्टिलेज, राइट। तो जो कार्टिलेज है वो बोन्स के बीच जॉइंट्स में एज ए कुशन का काम करती है। तो इसके भी फर्दर कार्टिलेज के भी टाइप्स होते हैं जिसके जिसके ऊपर आपको अलग से वीडियो मिल जाएगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगले वीडियोस में हम इन सभी टिश्यू को एक एक करके डिस्कस करेंगे कि क्या उनका स्ट्रक्चर है, कैसे वो अपना फंक्शन परफॉर्म करते हैं। So thanks for watching.